ग्रुप में जैसे जैसे हम नीचे जाते जाते हैं जो हमारा element है उसका size increase होता जाता है ये बात हम जानते हैं विकॉज जैसे जैसे तुम नीचे जाओगे अगर तुम nitrogen की बात करो तो nitrogen में होगा 2 orbit अगर तुम phosphorus की बात करो तो उसमें होगा 3 orbit और अब यह सी बात है कि एक नया orbit अगर add हुआ है तो इसका size increase करेगा similarly अगर तुम RCN की बात करो तो उसमें होगा 4 orbit total and so on अगर तुम antimony की बात करो और विश्मत की बात करो तो उसमें orbits बढ़ते जा रहे हैं और जो तुमारा outermost या कोई भी electron है वो एक negatively charged entity है तो कोई positive charge और कोई negative charge लोगों के बीच में एक force experience हो रहा होता है और उस force को हम लोग क्या बोलते हैं attraction force होगा जो कि कुलंबिक law से हम इसको explain कर सकते हैं तो कहने का मतलब है कि f जो है वो directly proportional है 1 by r square के इसको हम ऐसे भी पढ़ते हैं कि f जो है वो inversely proportional है r square के through कुलंब्स law तो इसका मतलब क्या है इसका मतलब है कि जैसे यह तुमारा distance जो है वो बढ़ेगा जैसे तुमारा nucleus और outermost में जो electron है उसके बीच distance बढ़ेगा वैसे वैसे यह जो force लग रहा है nucleus और electron के बीच वो घट रहा होगा जैसे मतलब क्या है कि जैसे तुम नीचे जाओगे कहने का total मतलब यह है जैसे तुम नीचे जाओगे नीचे जाने में क्या होगा कि जो तुमारा nucleus और तुमारे outermost electron में जो तुम्हारा force लग रहा है वो force घटता जाएगा because of this r square factor अब क्या है कि आइनर्जेसर एनर्जी होता क्या है आइनर्जेसर एनर्जी यह जो इलेक्ट्रॉन है इसको निकालने के लिए हमें कुछ एनर्जी देनी पड़ेगी तो यह बात हमें समझ में आ गया कि आइनर्जेसर एनर्जी होता क्या वही जो एनर्जी हम प्रभाइट करते है to remove this electron from the atom is called ionization energy तो तुम्हें समझ में आ रहा होगा feel आ रहा होगा कि अच्छा ionization enthalpy कुछ भी हो जाए positive ही होगा हमें देना ही पड़ेगा क्यों क्योंकि nucleus तो हमें सब electron को अपने तरफ खीच के ही रखा होगा ठीक है तो मैं बोलूँगा कि देखो अब अगर तुम्हारे पास nitrogen है ठीक है अगर तुम्हारे पास nitrogen है और इसमें से अभी तक हमने कोई भी electron निकाला नहीं है आई में कि nitrogen अभी neutral है उसमें से जब हम पहला electron निकालते हैं तो हमें जो energy देनी परती है उस energy कों बोलते है IE1 तो ionization enthalpy 1 similarly phosphorus के outermost जब वो neutral है अभी तक कोई electron निकाला नहीं गया है normal है तब उसमें से जो पहला electron अपन निकालेंगे तो उसकों बोल देंगे IE1 of phosphorus जो जिसके value यहाँ पर दिया गया है अब देखो अब जैसे ही तुम nitrogen से एक electron निकाल लेते हो तो यह N plus बन जाएगा phosphorus से एक electron निकाल लेते हो तो यह P plus बन जाएगा similarly arsenic से एक electron निकाल होगे AS plus बन जाएगा क्युक्कि यह जैसे जो तुम नीचे जा रहे हो साइज बढ़ रहे है साइज बढ़ रहे है तो कोलंबिक force क्या कहता है कोलंबिक लॉर्द क्या कहता है कि साइज बढ़ेगा यार न तो तुम्हारा force जो है वो घट रहा होगा वो भी square के proportional होड़ा है तो जैसे तो नीचे जा रहे हो, तो side जो है, वो square के proportional में घट रहा है, जिसकी करण से तुम देख पा रहे हो, कि तुम्हारा जो energy देना है तुम्हें, आयना जैसे in enthalpy 1, वो घटता जा रहा है, और घटना ही चाहिए, ये बाद तुम्हें यहां से feel होना चाहिए, now, तो ये तो IE2 की बात करें अब, ठीके, तो IE2 में क्या होगा, IE2 का मतलब है कि जब एक electron तुम इसमें से हटा दे रहे हो, मतलब अब nitrogen, nitrogen नहीं रहा, क्या बन गया है, nitrogen plus बन गया है, तो nitrogen plus से जो पहल अब electron हटाने में, तुम्हें energy देनी पड़ेगी, वो, उसको हम बोलेंगे IE2, similarly, जो nitrogen 2 plus से electron को हटाने के लिए energy देनी पड़ेगी, उसको हम बोलेंगे IE3, similarly, तुम phosphorus 2 plus से हटाने के लिए energy देनी पड़ेगी, उसको IE2 बोलेंगे for phosphorus and so on, तुम आगे तक extend कर सकते हो, now, अब देखो यार, अब बात आते है कि होता क्या यहां पे, होता यह है कि जब तुम ए एक electron को यहां से हटा देते हो, जब तुम एक electron को nitrogen का outermost से हटाते हो, तो इसका size थोरा सा shrink कर जाता है, reason क्या है, reason यह है कि अभी outermost में था 5 electron, जब nitrogen, nitrogen था तो, एक electron हटाने के बाद रह गया कितना, 4 electron, तो पहले जो यह nucleus था, जो पहले यह nucleus था, वो पहले क्या कर रहा था, पहले वो 5 electron को खीच रहा था, अब 4 लोगों को खीच रहा, तो अब यहसी बात है, कि थोड़ा सा ज़्यादा force से यह खीच रहा होगा, थोड़ा सा ज़्यादा force experience करना पड़ेगा इसे, जिसके कारण से इसका effective side जो है, वो थोड़ा सा घट गया, और effective side थोड़ा सा घटा ह का मतलब क्या हुआ, आर का value घटा है, और आर का value घटा है, मतलब force जो है, वो tremendously increase कर गया होगा, तो यहां से, मतलब IE1 और IE2 में अगर compare करें पन, तो अग यह सिवात है कि IE2 जो है, वो जादा होगा, बहुत जादा होगा, क्योंकि side जो है, वो shrink कर जाता है, जब हम एक electron न सकते हो, कि इन दोने में IE1 और IE2 में बहुत जादा difference देखने को मिला है, similarly, ऐसे ही क्या हो जाएगा, IE1 और IE2 में, क्या होगा, IE2 और IE3 में क्या हो जाएगा, क्यों इतना जादा difference देखने को मिला होगा, अब एक और electron इसमें साटा होगी है, तो इसका side और shrink करेगा, और अगर इसका side और shrink किया, इसका मतलब कहा है कि यह force जो है, और ज़्यादा increase किया, और और ज़्यादा force increase किया, तो अब जो electron रह जाएगा, let us suppose हमने इस electron को हटा लिया, अब जो electron रह जाएगा, यह जो electron तुम्हें दिख रहा है, इन तीन electron में से एक electron को हटाने के लिए जो कुछ condition है, ऐसा, तो मतलब हम क्या समझ रहे हैं, समझ रहे हैं ऐसा कि अर N से तुम N प्लस में जाओगे, तो size थोड़ा छोटा होगा, N से N 2 प्लस में जाएगा, तो size और छोटा होगा, और size अगर छोटा होगा, तो force बढ़ेगा, तो तुम्हें energy जादा देनी ही to remove the electron, simple सी रात है, अब हम बोलेंगे कि या, देखो, N से N प्लस में जाएगा, तो size का थोड़ा सा reduction देखने को मिलेगा, P से P प्लस में जाएगा, तो थोड़ा सा size को reduction देखने को मिलेगा, लेकिन, again, यहाँ पे हमें यह बाद ध्यान रखना है कि P में एक extra cell है, तो कितना भ प्लस का size, N से साइज से बरा ही होगा, मैं क्या बोला हूँ, कि N से तुम N प्लस बना लोगे, P से जब तुम P प्लस बना लोगे, I mean, first आयो जिसे नेर्जी के बाद, तो AS से जब तुम AS प्लस बना लोगे, आर्सेनीक प्लस बना लोगे, ऐसे ही anti-money से जब तुम anti-money प्ल है कहने का मतलब है कि अभी भी N+, P+, से चोटा होगा, आरसेनिक से चोटा होगा, SP से चोटा होगा, BI से चोटा होगा, ऐसा हमें-F Feel आता है, क्यों? क्योंकि एक-एक extra cell इसमे add किया गया है, right? Right, तो इसका क्या मतलब है, क्या भी N+, का size P+, से चोटा है, मतलब ie, 2 of n प्लस जादा होगा i e 2 of p प्लस समझ रहे हो क्यों राइट i e 2 of n प्लस जादा होगा i e 2 of p प्लस and so on मतलब अभी भी नीचे वाले लोग उपर वाले लोग जो हैं छोटे साइज के हैं और छोटे साइज होने की कारण से तुम देख सकते हो कि तुम नीचे जाते जाओगे इसकी जो value है वो घड़ती जानी चाहिए लेकिन लेकिन यहां से यहां तक तो बढ़िया चल रहा था इसमें आ गया लोचा और जिसको कि लोग exception बोलते हैं जो कि exception है नहीं इसके बारे में मैं अभी explain करूँगा कि यह क्यों लोचा हुआ है SB का जो है वो requirement कम है और बिसमत का requirement जादा क्यों हो गया इसके बारे में हम बात करेंगे यहां पर यह देखो तो यार देखो जो हमने ऐजंसन ऐसा हम ऐजंसन कर लेते हैं कि यह वाला चीज hold कर रहा होगा अभी भी N प्लस बनने में P से P प्लस बनने में AS से यह वाला जो relationship है size कर रहा होगा यह बात गलत है यह बात सत नहीं है इसके लिए मैं क्या करूँगा जल्दी से configuration तुम्हें दिखाऊंगा और configuration में अपन यह देखेंगे कि किस तरीके से F और D के involvement के कारण यह सब गरवरी देखने को मिल गया है उपर में तो देखो यार बिसमत और केबल में बिसमत और N के बननी के configuration के बात करूँगा क्योंकि इन लोगों में कोई ज़्यादा change नहीं देखने को मिला है इनके plus बाले instance में अगर तुम plus P कर लो plus N plus कर लो P plus कर लो AS plus कर लो फिर भी size का कुछ इस तरीके कहीं सिस्टम रह रहा होता है लेकिन यहां पे size का system ऐसा नहीं होता कुछ change हो जाता है क्या change हो जाता है S b का size बिसमत प्लस के size से बढ़ा हो जाता है ऐसा कैसे हो जाता है यार इसमें तो एक extra cell है ना ऐसा कैसे हो जाता है ऐसा ऐसे हो जाता है अपन देखते हैं देखो होता क्या है कि अगर तुम इस वाले चीज़ को देखो 83 टोटल इसका atomic number 83 है मत्तम number of electron 83 होगा इसके अंदर और number of proton 83 होगा कोई element by default neutral होता है that is y number of electron and number of proton जो है इसमें बराबर होता है अब हम जानते हैं कि यहां पर मैं देखो मैं देखो डी में जितना electron हो भरता हूँ मैं सारा ही फिल्दर होगा ऐसा configuration कैसा होगा इसका सब में last में 3-3-3-3 भर दो मुझे कैसे मालू मैं तुम भी करके देखोगे पता चल जाएगा क्योंकि इसके P में 3 होता है और जो तुम्हारा last orbit है उसमें total 5 होएगा तो P में इसक कि outermost में 5 electron होता है यह fix है nitrogen family के outermost में nitrogen family के सारे element के outermost में 5 electron होगा now तो अब तुम सारे D और F को मैं point करना चाहरा हूँ क्यों point करना चाहरा हूँ मैंने एक बात बताई थी राश लेक्चर में कि D और F का जो silding effect होता है वो poor होता है इसके बारे मैं अभी भी explain करूँगा कि silding effect क्या होता है, क्या poor होता है क्यों poor होता है, इसके बारे में थोरा सा मैं भी detail बताऊँगा, so देख या d में पहले मैं electron count करूँगा, बस अभी फिर तुम्हें aim पता चल जाएगा कि क्या aim है d में electron count करने का तो तुम देख सकते हो कि total number of electron कि अगर मैं बात करूँ, तो 10, 10, 20 30 और ये 14, अगर मैं बात करूँ तो 30 plus 14 that is equal to 44, तो तुम देख सकते हो कि more than half of the electron जो है, वो d और f में गया है ये बात को note किया जाए कि more than half electron in case of bismut d और f में गया है now अब अपन क्या करते हैं, अच्छा चलो, एंटिवनी का भी है, अपने के बार कितना electron गया है, d और f में वो दिखा देता हूँ मैं तुम्हें इसमें 10 गया होगा, और इसमें भी 10 गया होगा, bc electron ही total d and f में गया है, I don't think की कुछ हूटा है, नहीं, bc electron गया है देखो, अब मैंने क्या बताया, कि d और f का selling effect जो होता है, वो poor होता है क्यों ऐसा, ये समझते हैं, देखो अब क्या है, कि यहाँ पे तो यार 83 total positive charge आ गया इस nucleus के अंदर में, लेकिन जो electron का distribution हुआ यहाँ पे तुम ऐसे देखो, ऐसा होगा कुछ बस इतने ही जगह पे इतने ही जगह पे, uneven distribution होता है d और f में जो electron जाते हैं, उनका distribution uneven होता है, कहने का क्या मतलब है कि एक particular position atom के अंदर एक particular spot पे maximum density होता है electron का, और बागी सारा जो electron का density हो, खाली होता है मतलब, d और f orbital ऐसा अगर हम photo बनाते हैं, तो मैंने तुम्हें last lecture में बताया कि d और f orbital का spot यहाँ पे electron density जाता होता है, और बागी electron density कम होता जाता है, तो मैं यहाँ पे for the sake of your understanding यह बोल देता हूँ कि सारा electron जो है न 20 electrons है, जो कि let's suppose यहाँ और यहाँ पे ऐसे बैठे हुए बागी सारे लोग ऐसे घूम रहे हैं और पूरा sild create कर रहे हैं अब देखो, बागी जो 50% है वो पूरा ऐसे घूम रहा होगा, यह sild create कर रहा होगा, आउटर मोस्ट के लिए इसमें sild create हो रहा, आउटर मोस्ट के लिए sild create हो रहा होगा, यह इसमें जो भी जो electron बचे होंगे, s और p वाल electron, वो ठीक ठाक रूप से distribute होके जो आउटर मोस्ट electron होगा उसके लिए sild create कर रहे होंगे तो आउटर मोस्ट में अभी कितना electron बचा हुआ है चार क्या हो, क्योंकि एक electron इसमें से चला गया है, हम बिसमत प्लस की बात कर रहे है और एंटीवनी प्लस की बात कर रहे है एक electron चला गया है, चार electron बचा है, तो तुम देख सकते हो कि यार, जो sild है, जो sild है, वो यह electron के कारण यहां भी कुछ ऐसा ही होगा, लेकिन यहां पे जो नुकलियस का चार्ज है, वो केबल, यह केबल जो है, 51 है यहां पे तुम अगर देख सकते हो, इसमें चोटल प्रोटॉन 51 है तो यहां पे भी एक्सपोज होएगा, यह आउटर मोस्स से एक्सपोज होएगा, लेकिन यहां पे जो चार्ज में ट्रेमेंडस इंक्रीमेंट देखने को मिला है और जो तुम्हारा डिस्टिब्यूशन है, वो बहुत पूर होता चला गया है जो एक पर्टिकुलर्ड एरिया में कंसंट्रेटिट हो गया है यह सेक of understanding के लिए मैं यह बता रहा हूँ actual distribution मैंने last lecture में बताया है कि कैसे actually distribute होता है एक orbital के अंदर में हमारा electron किस तरीके से distribute होता है तो इतने जगह पे तुम्हारा 50% मतलब ये जगह और ये जगह मिला कि तुम्हारा 50% electron allocated है इसका मतलब क्या है कि ये जो electron है ना उसके बीच उसके और nucleus के बीच कोई नहीं आ रहा मतलब बहुत कम sild create कर रहा है yes वाला और p वाला बहुत कम sild create कर रहा है लेकिन ऐसा होना के चाहिए था ये लोग भी अगर sild create करते तो बहुत अच्छा sild हो जाता sild का मतलब क्या एक kind of layer between nucleus and this electron इन दोनों के बीच एक sild create करता अगर ये सब मिलके तो एक अच्छा खासा दिवाल टाइब का हम बोल देते कि एक दिवाल खाड़ा हो गया इन दोनों के बीच लेकिन ऐसा नहीं है कैसा है 50% electron ही sild create कर रहे हैं 50% concentrated है एक particular position पे जिसके कारण से क्य कोटा हो जाता है अगर तुम देखोगे अगर मैं तुम एक data देखा हूं interesting data तो यहां पर तुम देखो यार covalent radius में अगर तुम इस चीज़ को observe करोगे इस चीज़ को तो बहुत ज़्यादा difference नहीं है अभी भी मतलब अगर तुम normal बिस्मत और normal antimony भी लोगे न तो फिर भी बहुत ज़्यादा difference नहीं है इसका 141 picometer दिया हुआ है इसका 148 picometer दिया हुआ कहने का मतलब है कहने का मतलब है कि even if की एक orbit add हुआ है इसके outermost में फिर भी इसका केवल 7 picometer ही increment देखने को मिल रहा है इसके radius में ऐसा क्यों हो रहा है same effect because इसके जो electrons है वो एक particular area में concentrated हैं जिसके कारण से हम देख रहे हैं कि ये जो electron है वो काफी ज्यादा सफर कर रहा है कि Is Coronation से किसके서 nucleus का interaction nucleus में काफी heavy charge आ गया है जिसके कारण सम स्वे इसमें जब हमें एक electron इसके हटाते हैं तो इसमें जो size reduction हुआ और इसमें जो size reduction हुआ वो reduction इतना जादा हो जाता हैoop कि बिस्मत की case में इतना ज्यादा rejection हो जाता है कि तुम्हारा anti-money का size बड़ा हो जाता है बिस्मत के size से और वहीं पर आ जाता है जिसको कि लोग exception बोल देते हैं वो क्या है हमारा actually concept है कि ये वाला चीज क्यों हुआ है अब हमें ये बात समझ में आ रही होगी कि अच्छा इसक electron का poor ceiling effect कैसे poor ceiling effect होता है इसके बारे मैंने last lecture में बताया है थोड़ा सा इस selection में एक्सेप्शन करिया है तो तुम इस चीज को भी ceiling effect again poor ceiling effect होता है poor ceiling effect होता है F and D और vital से एक और electron तुम हटा होगी इसका size का reduction फिर से जाता होगा इसके reduction से तो अब क्या हो जाएगा इसका जो size है इसका जो size है वो I mean जब plus वाले की size की में बात कर रहा हूं Sb plus और तुम्हारा bismut plus की size की बात करूं तो Sb plus का size bismut plus के size से बरा ह हो जाता है and that is why हम लोग यह exception जिसको की लोग exception बोलते हैं by the way तो यह चीज जो data में तुम्हें यहां पर बोल सकते हो की trend के according यह data नहीं आ रहा है this is the reason reason क्या है मैं एक वार इंसॉर्ट करता हूं reason यह है कि यह विसमत के अंदर विसमत के अंदर क्या हो जाता है कि uneven distribution होता है more than 50% electron का देख रहा हो कि यहां पे और यहां पे एक particular area में सारा electron gathered रहता है and that's why होता क्या है यहां पे इस area के में electron होने करने जो silding है proper जो दिवाल create होना चाहिए इसको protect करने के लिए nucleus से वो create नहीं हो पा रहा है right only 50% or less than 50% electron is responsible to create the sild so that is why क्या हो जाता है कि इस electron को attraction force face करना पड़ता है बहुत ज्यादा in case of bismuth and that is the reason कि यह लोग खिच जाते हैं कुछ ज्यादा ही खिच जाते हैं कि इनका size बहुत ज्यादा तुम देख सकते हो size बहुत ज्यादा difference आया नहीं है और एक electron हटाने के बाद तो यह और ज्यादा खिचेंगे क्यों क्यों कि पहले 5 लोगों खिचना था अब 4 लोगों को ही खिचना है और ज्यादा खिच लेगा इसको और इसका size ऐसा हो जाता है कि bismuth का size जो है वो तुरं F जो है tremendous increase करेगा tremendous increase करेगा इसका मतलब क्या है मतलब यह है कि जितना इस electron को निकालने के लिए तुम्हे energy देनी पड़ेगी उससे जादा energy तुम्हें इस electron को निकालने के लिए अब देनी पर रही होंगी from bismuth plus